पिकास की रप्तार को गती मिलेगी इस बजेट से टैक्स व्यवस्था का सलरीन करना होगा इन्फा स्ट्रक्चर का आधुनी करना होगा ये बजेट उद्यम और उद्यमियों को महिलाओं की भागिदारी को और बढ़ाएगा ये बजेट सिख्षा को बहतर बनाएगा आर्टिफिशल इंटलिजेंस और स्पेस रिसर्च के लाव को लोगों के बीच पहुचाएगा इस बजेट में आम नागरिक के लिए ईज़ और साथ ही गाव और गरिब का कल्यान भी है पिछले पांच साल में देश निराकशा के मातावन को पीछे छोड़ चुका है उस बातावन से बहार निकल गया है और देश उम्मीदों से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है बिजली, गैस, सड़क, गंदकी, ब्रस्टाचार, वी आईपी कल्चर अनेक अनेक कठिनाईयां सामान ने मानवी को अपने हक के लिए जद्दों जहाद की जिन्दगी क्याने एक प्रखर से खुझ से उसको जूजना पड़ता था उसको कम करने के लिए हमने लगाता प्रयास किये हैं सफलता भी मिली है आज लोगों के जीवन में नई आकांच्छाएं और खूप सारी अपेक्षाएं यह बजेट देश को विश्वाद दे रहा है कि इन्हें पूरा किया जा सकता है यह विश्वाद दे रहा है कि दिशा सही है प्रोसेस ठीक है गती सही है और इसलिए लक्ष पर पहुँचना भी निश्चीत है यह बजेट आशा विश्वार और आकांच्छा का बजेट है यह बजेट 21 सदी के भारत की अपेक्षाओं को पूरा करने और न्यू इंडिया के निर्मान में एक एहम कड़ी साबित होगा यह बजेट वर्थ 2022 यानि आजादी के 75 वर्ष से जुड़े संग्दल्पों को पूरा करने में देश का मार्ग निर्धारन करेगा पिछले पांच वर्ष हमारी सरकार ने गरीब, किसाम, दलीत, पीडीत, सोसित, वंचित को ससक्त करने में एमपावर करने के लिए अनेक भीत कड़म उठाए अब अगले पांच वर्षों में यही एमपावर्मेंट उन्हें देश के विकास का पावर हाउस बनाएगा पांच ट्रिलियन डॉलर एकोनमी यानि की पांच लाग करोड डॉलर की अर्थे बवस्ता के सपनों को पूरा करने की उर्जा देश को इसी पावर हाउस से मिलेगी बजेट में क्रिसी छेत्रे में स्ट्रक्शल रिफार्म के लिए नई योजनाओं का एलान किया गया है PM किसान सम्मान निजी के माध्यम से किसानों को सीधे लगबग 87,000 करोड 87,000 करोड रुपिये का ट्रांसपर हो या 10,000 से जादा फार्मर प्रडूसर और नेशन एप्पी ओ का संकल्प मच्वारों के लिए प्रधान मंत्री मत्स्य संपदा योजना हो या नेशनल वैरहाउसिंग ग्रीड की स्थापना ये योजना है बर्स 2022 तक किसानों की आए दो गुनी करने में प्रभावी भूमी का निभाएगी ग्रामीन अर्थेववास्था में निवेश बढ़ाने से गाउं में ही रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेंगे जन शक्ति के बिना जल संचय संभव नहीं है जल संचय जन अंदोलन की भावना से हो सकता है इस बजेट में वर्तमान ही नहीं भावी पीडी की चिंता साप साप नजर आती है स्वच्छ भारत मिशन की तरह हर गर जल का अभ्यान देश को जल संकर से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम बनाएगा बजेट में लिए गए फैसले अगले दसक की नियूम मजबूत करने के साथ ही नवजबानों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगे ये बजेट आपकी अपेक्षाओं का आपके सपनों का आपके संकल्पों का भारत बनाने की दिशा में एक अइतिहासिक कदम है मैं कल काशी में इस विशेपर विस्तार से बात्चित करने वाला हूँ लेकिन आज मैं फिलहाल फिर एक बार वित्नमंत्री और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और भारत के समी नागरीकों को उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुपकावनाई देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद